हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं Vivek Rana स्टॉक्स चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो लाल कलर का बटन में क्लिक करो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना और साथ में इंस्टाग्राम टेलीग्राम में फॉलो कर सकते हो ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाओ। जी हाँ दोस्तों, आपको याद होगा मैं चर्चा कर रहा हूँ SCAPDVR share की, जिसने हमें ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट की रिटर्न दी थी मात्र एक या डेढ़ महीने के अंदर, राइट। और दोबारा से स्टॉक डबल बॉटम बनाकर रॉकेट होने के लिए रेडी है। जी हाँ, जिस प्राइस के आसपास मैंने आपको फर्स्ट टाइम ये स्टॉक रिकमेंड किया था, सजेस्ट किया था, दोबारा स्टॉक उसी प्राइस में सपोर्ट लेके ऊपर जाने का पूरा पूरा प्रयास कर रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ पहले कि आपको मैंने ये स्टॉक किस प्राइस में रिकमेंड किया था, सजेस्ट किया था, राइट। आपको मैंने ट्विटर और इंस्टाग्राम के माध्यम से शेयर किया था, साथ में एक वीडियो बना के भी आपको दिया था कि भाई ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ पहले इंस्टाग्राम में मैंने आपको क्या पोस्ट किया था। तो इसलिए बोलता हूँ आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लो, उसका लिंक नीचे मिल जाएगा, और चाहो तो आप मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम में, डेफिनेटली आपका उत्तर मिल जाएगा। और देख लेते एक बार है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, आपको स्क्रीन में दिख रहा है, ये एक तरह का फ्लैग मैंने बनाया था, ठीक है, एक फ्लैग बना के आपको दिया था। और नीचे अगर आपको दिखाता हूँ, पूरा फ्लैग पैटर्न बना था, ठीक है, फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था, इसलिए ये स्टॉक आपको SCAPDVR मैंने आपको सजेस्ट दिया था। तो आप देख सकते हो फर्स्ट टाइम आपको मैंने स्टॉक आपको चार जनवरी के आसपास रिकमेंड किया था बी आर स्टॉक्स के, हमारा इंस्टाग्राम चैनल है, आप हमें वहाँ फॉलो कर सकते हो। लिखा हुआ कि ब्रेकआउट होने वाला है फ्लैग पैटर्न का, ठीक है। और आप लोग की आय लग, मतलब आप उस स्टॉक को रडार में रख सकते हो एक रुपये पैंसठ पैसे के आसपास, ठीक है। और स्टॉक मैंने खुद स्टॉक को एक रुपये साठ पैसे और एक रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास स्टॉक को बाई किया था, और ये स्टॉक आपका ऑलमोस्ट तीन रुपये तक गया था, ठीक है। ऑलमोस्ट हमारा पैसा डबल इसने कर दिया था, और हमारा जो इसमें स्टॉक का टारगेट था वो दो रुपये चालीस पैसे के आसपास था, और तीन रुपये इसका एक रेजिस्टेंस एरिया था, जो चार्ट में एक बच्चा भी अगर देख लेता ना उसको पता चल जाता कि स्टॉक का एक रेजिस्टेंस एरिया है। तो अभी आपको लेके चलता हूँ चार्ट की तरफ, ताकि आपको प्योर एक पिक्चर समझ आए कि स्टॉक में हुआ क्या था, ठीक है। तो डेफिनेटली इंस्टाग्राम फॉलो कर लेना, उसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हो, आपको लेफ्ट में नाम दिख रहा होगा SCAPDVR। मैंने चार्ट बीएसई का खोल रखा है, राइट। आप एनएसई में भी देख सकते हो, बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो पास्ट में 2018 के आसपास इसका एक ही रेजिस्टेंस एरिया था, और बिल्कुल सेम रेजिस्टेंस स्टॉक ने लिया और वहाँ से स्टॉक नीचे की तरफ आ गया। तो दोस्तों इसको बोलते हैं रेजिस्टेंस में इसका प्रॉफिट बुकिंग देखने को आपको मिली है तीन रुपये के प्राइस में, देख सकते हो दोस्तों ये रहा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं रेजिस्टेंस एरिया। तो कोई अगर एक बच्चा भी होता तो उसको भी ये रेजिस्टेंस एरिया दिख जाता कि एक ये रेजिस्टेंस एरिया बिल्कुल वहीं से रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की तरफ आ गया। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देख देखोगे तो स्टॉक ने दोबारा से हमारा सपोर्ट लिया है डबल आप बोल सकते हो सपोर्ट लेके डबल बॉटम बना के स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है। ये हमारा सपोर्ट एरिया था जहाँ पर आपको मैंने स्टॉक को सजेस्ट किया था। दोबारा से उसी प्राइस में सपोर्ट लेके एक रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉक दोबारा ऊपर जा रहा है और अभी एक रुपये नब्बे पैसे और एक रुपये छियानवे पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। दोस्तों मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक दोबारा से दो रुपये छियासठ पैसे के आसपास टेस्ट कर सकता है, ठीक है। तो मैंने इस स्टॉक को अभी तक होल्ड करा हुआ है। इसका दोस्तों रीज़न ये है कि ये स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है इसके वैल्यूएशन के हिसाब से। कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है, ठीक है, और अच्छे वैल्यू में आपको मिल रही है। मुझे लगता है ये स्टॉक आपको दस रुपये और आठ रुपये का टारगेट दिखा सकता है, लेकिन उसको आने में टाइम लग सकता है, एक साल भी लग सकता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा स्टॉक में आपको वो बता देता हूँ। अब आपकी मर्जी कि आपको करंट मार्केट प्राइस में स्टॉक को बाय करना है या नहीं करना है। मैं आपको एक अपडेट दे रहा हूँ कि स्टॉक को आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों मैं क्या करूँगा आपको देख लीजिए, ये स्टॉक में आप बोल सकते हो कि एक कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है, यू पैटर्न इसको बोला जाता है, ठीक है, और इसने ये रेजिस्टेंस फेस कर लिया है और मुझे लगता है दोबारा से ये जो रेजिस्टेंस है इसको टेस्ट करने दोबारा आ सकता है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं आपको अपना प्लान बता देता हूँ कि स्टॉक में मैं क्या करने जा रहा हूँ। दोस्तों देखिए, मैंने जो भी क्वांटिटी बाय करी थी इधर, मैंने अभी तक स्टॉक को सेल नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? मैंने मनी मैनेजमेंट का रूल फॉलो किया और मुझे पता है इसमें एक अच्छी खासी मुझे रिटर्न मिल सकती है फ्यूचर में, कम से कम एक साल के लिए। तो मैंने स्टॉक को एक साल के लिए होल्ड किया, लेकिन मैं इतना बड़ा पागल नहीं हूँ कि मैं कोई स्टॉक को एक साल के लिए होल्ड करूँ और स्टॉक को बेचूँ ना, ठीक है, या लॉस में कट जाऊँ। तो मैं क्या करूँगा, मैंने अब स्टॉप लॉस अपना एक नया स्टॉप लॉस बनाया है स्टॉक में, जो आपको अभी शेयर कर देता हूँ। इस स्टॉक में मेरे दो स्टॉप लॉस निकल के आते हैं। एक स्टॉप लॉस होता है short term stop loss. Short term का मतलब अगर स्टॉक कुछ ही दिनों में ये आपको सपोर्ट दिख रहा है, ये सपोर्ट एरिया एक रुपये पचास पैसे के नीचे अगर स्लिप हो जाता है, ठीक है, एक रुपये पचास पैसे के नीचे अगर स्लिप हो जाता है डेली कैंडल में, तो मेरा short term stop loss hit हो जाएगा, राइट। मतलब मैं स्टॉक से शॉर्ट टर्म में के लिए स्क्वायर अप कर लूँगा। बाकी लॉन्ग टर्म का, लॉन्ग टर्म का जो मेरा स्टॉप लॉस है वो थोड़ा बड़ा है। आप ध्यान से देखोगे तो ये जो एरिया है, ठीक है, ये एरिया एक एक्यूमुलेट जोन है, मतलब यहाँ पर बड़ी क्वांटिटी बाय की गई है किसी बड़े प्लेयर के थ्रू, ठीक है। यहाँ हज़ारों करोड़ों क्वांटिटी और माल उठाया गया है, तो यही हमारा स्टॉप लॉस होगा लॉन्ग टर्म का। लॉन्ग टर्म मतलब कम से कम एक साल का। जो मैं आपको आठ रुपये दस रुपये के टारगेट बता रहा हूँ, उसका ये स्टॉप लॉस है हमारा एक रुपये दस पैसे के आसपास, ठीक है। अगर स्टॉक एक रुपये दस पैसे के आसपास चले जाता है लॉन्ग रन के लिए, तो भाई मेरा लॉन्ग रन का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और मैं स्टॉक से एग्जिट हो जाऊंगा बिना सोचे समझे। जैसे ही एक रुपये दस पैसे आएगा मैं स्टॉक से एग्जिट मार दूंगा लॉन्ग रन में। और शॉर्ट टर्म का मैंने आपको बता दिया एक रुपये पचास पैसे के नीचे अगर स्लिप करता है तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। अब दोस्तों मैंने जो आपको टारगेट दिए, मैं आपको टारगेट इसलिए क्यों दे रहा हूँ उसका आप थोड़ा लॉजिक समझिए, क्योंकि दोस्तों कंपनी एक, अपने आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कंपनी का आपका पी एंड एल खोला हुआ है। स्टॉक का नाम आपको पूरा नाम दिख रहा होगा, स्टैम्पेड कैपिटल लिमिटेड DVR है। नाम से आपको पता चल रहा होगा कि स्टॉक मार्केट का काम करती है, मतलब आप बोल सकते हो कि इनका ब्रोकर ठीक है, ब्रोकर ये है N S C B S C currency में सब ये ट्रेडिंग करवाती है, राइट। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, जैसे मैंने आपको बताया N S C B S C दोनों में लिस्टेड कंपनी, इससे बढ़िया क्या है भैया, एक PENNY STOCKS जो N S C B S C दोनों में लिस्टेड हो और 9 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। दोस्तों सबसे बड़ा रीजन स्टॉक को होल्ड करने का दोस्तों ये है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो बुक वैल्यू के हिसाब से स्टॉक की वैल्यू बारह रुपये होनी चाहिए और मुझे पर्सनली लगता है कि ये स्टॉक बारह रुपये आठ रुपये जा सकता है। क्यों जा सकता है दोस्तों, उसका जो आंसर है ना, उसका आंसर इसके जो प्रमोटर है उन्होंने हाल फिलहाल के दिनों में दे दिया है। जो आपको मैंने पुराना वीडियो बनाया था जब स्टॉक एक रुपये डेढ़ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, डेढ़ रुपये ना, ठीक है, तो मैंने उसमें क्लियर वर्डों में कहा था कि ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आ रहा है, क्योंकि प्रमोटर की होल्डिंग इंक्रीज़ हुई थी 42% के आसपास, ठीक है। मतलब आपको मैं दिखाई दे, दिखाई देता हूँ इसमें। दोस्तों आप देख सकते हो जिस बात की मैं बात कर रहा था वो ये रहा, promoter holding has increase by 43% over the last quarter. 43% किसी प्रमोटर होल्डिंग बढ़ी हो, इसी वजह से स्टॉक मैंने आपको दिया था, राइट। और दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, तो और क्या चाहिए। मालिक कभी भी स्टॉक को नीचे के लेवल से तभी बाय करते हैं जब उनको पता होता है कि स्टॉक फ्यूचर में, फ्यूचर में अच्छा कर सकता है। फ्यूचर मतलब कम से कम एक से लेके दो साल का आप अनुमान लगा के चल सकती हो। तो भाई मैंने भी स्टॉक एक से दो सालों के लिए होल्ड करने के लिए लिया है, इसलिए मैंने आपको बोला है कि एक रुपये दस पैसे का हमारा लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस है और शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस मैंने आपको दे दिया है। आपको नीचे लेके चलता हूँ सीधा डायरेक्ट में, ठीक है, मैं आपको वहाँ दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो, ठीक है, आप दोस्तों देख सकते हो जून के आसपास इन्होंने अपनी होल्डिंग बेची थी और ये होल्डिंग किसने बाई करी थी दोस्तों, आपके पब्लिक ने बाई करी थी और दोबारा से ये होल्डिंग पब्लिक से इन्होंने बाई करी है दिसंबर क्वार्टर में। तो दोस्तों कुछ ना कुछ तो इस स्टॉक में, ठीक है, स्टैम्पेड कैपिटल SCAPDVR share में कुछ ना कुछ बड़ा पक रहा है जो सिर्फ इसके प्रमोटर्स को पता है। पहले लोगों को यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो forty two percent is same, यहाँ पर लोगों को घबराया डराया गया कि भैया हमने तो पूरा माल बेच दिया है, ठीक है, पब्लिक, पब्लिक को डराया गया कि हमने पूरा माल बेच दिया है और कंपनी अब जीरो होने वाली है। लेकिन दोस्तों दिसंबर के महीने में दोबारा से माल भर लिया गया नीचे के लेवल्स में, ऑलमोस्ट एक रुपये के लेवल्स में ये माल क्वार्टर आपको दिखाया था ना मैंने, जो कंसोलिडेशन पीरियड था अक्टूबर से लेकर दिसंबर, ये, ये तीन महीने के पीरियड में ही स्टॉक को बाय किया गया है एक रुपये के लेवल्स में। अब दोस्तों इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आपका जो लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस होना चाहिए वो एक रुपये के नीचे ही होना चाहिए, मतलब एक रुपये दस पैसे के आसपास। एक यही रीज़न था इस स्टॉक को लॉन्ग रन के लिए होल्ड करने का कि भैया सात से आठ रुपये के टारगेट आराम से दिखा सकता है, क्योंकि मालिकों को लग रहा है कि भाई कंपनी फ्यूचर में अच्छा कर सकती है, इसलिए उन्होंने नीचे के लेवल्स में स्टॉक को बाय किया है और कुछ रीज़न नहीं है इस स्टॉक को देने का, ठीक है भाई। इसलिए भैया अगर आपने स्टॉक को मेरे कहने पर, उसे मैं आपको सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप भाई मेरे कहने में स्टॉक को बाय करो, क्योंकि लॉस भी आपका होता है प्रॉफिट भी आपका ही होता है, ठीक है। तो भाई अगर आपने बाय किया तो स्टॉप लॉस मैंने आपको बतला दिया है, एक रुपये दस पैसे के आसपास हमारा long, long term stop loss रहेगा, एक रुपये पचास पैसे के, के आसपास हमारा शॉर्ट टर्म स्टॉप लॉस रहेगा। तो भाई अगर आपको वीडियो समझ आया तो लाइक कर देना, ठीक है, और शेयर करना ना भूलना, ठीक है। फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम जहाँ आप कर सकते हो, क्योंकि आपके लिए इतने अच्छे वीडियोस बनाता हूँ जो आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकती है फ्यूचर में, ठीक है। चलो बाय बाय।